Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो community pharmacy में हम अपना नेक्स्ट जो हमारा चैप्टर है, चैप्टर नंबर 5 patient counselling है ना, इसको स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसके अंदर हम लोग पढ़ेंगे डेफिनेशन, इसके बेनिफिट्स क्या हैं patient counselling के, कौन-कौन सी स्टेजेस होती हैं patient counselling में, और barrierstoeffectivecounselling, क्या-क्या बैरियर्स हैं। तो patient counselling बेटा ये टॉपिक ऐसा है, जब हम लोग पढ़ेंगे तो आप लोगों को लगेगा कि अरे ये तो हमें सब आता है, और यस रियलिटी यही है कि जब मैं इसको समझाऊंगा तो आप लोगों को बिल्कुल ऐसा फील होने वाला है कि रियल में आप लोग जानते हो इस चीज को, रियलिटी है। क्या नहीं जानते हो कि हाँ कि इस क्वेश्चन में यही लिखना है, ये चीज नहीं जानते हो, ठीक है। तो ध्यान लगा के सुनना, एक बार ध्यान लगा के सुन लोगे तो दोबारा फिर इस लेक्चर को देखने की सुनने की जरूरत नहीं पड़ेगी, एक ही बार में काम हो जाएगा। ओके चलें स्टार्ट करें। अच्छा, कुछ बच्चे जो अपने पॉइंट्स नोट करना चाहते हैं वो लोग कॉपी पेन लेके बैठे, पक्का आ जाओ। तो patient counselling की छोटी सी बात बता दूं मैं, बेसिक क्या होता है patient counselling का सीधा सा मतलब क्या है। जब आ, आमतौर पे जब आप कहीं दवाई लेने जाते होंगे तो डॉक्टर दवाइयां लिख देता है, है ना। फिर बाद में जो उसके नीचे वाला एक स्टाफ का बंदा होता है वो क्या करता है, आपको बताता है कि हाँ ये सुबह शाम खा लेना, ये कर लेना, ये कर लेना। तो इतना ही रोल रह गया है हमारी आज डेवलपिंग कंट्री के अंदर, इससे ज़्यादा नहीं देखने को मिलता है। लेकिन हाँ कुछ बड़े बड़े हॉस्पिटल्स हैं वहाँ पे चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। तो यही जो रोल है यहाँ पर दवाइयों के बारे में पेशेंट को एक्सप्लेन करना, और उससे कुछ और बातें भी की जाती हैं patient counselling के अंदर। आओ जानने की कोशिश करते हैं और इसके अलावा क्या-क्या होता है। तो सबसे पहले अगर हम डेफिनेशन की बात करें, ठीक है, तो डेफिनेशन देखो साफ-साफ कह रही है, क्या कह रही है, patient counselling is defined as the providing medication information, जो दवाइयों की इंफॉर्मेशन है, ठीक है ना। Okay, patient counselling defined as the providing medication information. Patient counselling को हम डिफाइन कर सकते हैं, समझा सकते हैं ये कह करके कि यहां पर हमको दवाइयों की इंफॉर्मेशन दी जाती है ओरली, मौखिक रूप से, या रिटर्न फॉर्म में, या लिखित रूप में दवाइयों की सारी इंफॉर्मेशन दी जा रही है, कब खानी है, कैसे खानी है, ठीक है, कौन कौन सी दवाइयां लेनी है। और देयर रिप्रेजेंटेटिव, या तो पेशेंट को दी जाएगी, भाई पेशेंट अकेला आया है तो पेशेंट को बताया जाएगा, या पेशेंट की तरफ से कोई केयर टेकर आया है, उसका भाई, मम्मी, पापा कोई भी आ रखे उसके रिप्रेजेंटेटिव, उसको समझाया जाता है, ठीक है। ऑन डायरेक्शन ऑफ यूज, ठीक है, कि यूज करने का क्या-क्या तरीके हैं। एडवाइस दी जाती है ऑन द साइड इफेक्ट, कि क्या-क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं। तो कई बार बताया जाता है कि इसको खाने से आधे घंटे पहले खा लेना, आधे घंटे बाद में खाना, या इसके साथ ये मत खाना, कई बार ऐसे सुझाव दिए जाते हैं, ठीक है। क्या-क्या प्रिकॉशंस लेने हैं, कहाँ पर रखना है कि इसको धूप में नहीं रखना, मॉइस्ट जगह पर नहीं रखना, क्या डाइट लेनी है, क्या लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन है, कि आपको क्या-क्या अपने अंदर चेंजेस लेकर के आने हैं जिससे कि आप इस बीमारी में जल्दी रिकवर करेंगे। ये सारी चीजें होती हैं patient counselling के अंदर।
दवाइयों की इंफॉर्मेशन तो होती होती है, उसके अलावा ये सारी इंफॉर्मेशन भी होती है। क्लियर है? तो ये बात मैंने कहा था ना, आपको पता होगा क्या होता है। बस ये समझना है कि हाँ इनके अंदर ये लिखना है और इसके अंदर इतने सारे पॉइंट लिखे जा सकते हैं, बस इससे ज्यादा कुछ नहीं जानना आपको। आ जाओ फटाफट खत्म करें इसको। तो कह रहा है अकॉर्डिंग यूएसपी, यूनाइटेड स्टेट जो यूएसपी है फार्माकोपिया, उसके अकॉर्डिंग हम बात करें तो medication counselling is an approach, यह एक अप्रोच है डेट फोकस, जो फोकस करता है on enhancing the problem solving skill. ये इनहेंस करता है, बढ़ाता है problem solving skill of patient. Patient की जो प्रॉब्लम है उसकी, उसको सॉल्व करने का जो तरीके हैं उसको इनहेंस करता है for the purpose of improving और maintaining the quality of health and quality of life. Patient की जो प्रॉब्लम है, पेशेंट के पास बहुत सारी प्रॉब्लम, बीमार तो बेचारा है ही, उसके अलावा बहुत सारी दिक्कतें हैं उसके पास, ठीक है, कि कुछ खाने को अच्छा नहीं लग रहा है, लाइफ में ये चल रहा है, ठीक है, बीमार है तब भी काम करना पड़ रहा है, या खाना नहीं बनता तो बाहर का खाना खा रहा है, तो तमाम तरह की दिक्कतें हैं। तो यहाँ पे सब गाइड किया जाता है कि आपको क्या छोड़ना है, क्या करना है, वगैरह वगैरह, हर एक चीज़। तो जब ये सारी चीज़ें यहाँ पे counselling होती है तो पेशेंट की प्रॉब्लम सॉल्विंग, यानी कि पेशेंट की प्रॉब्लम को सॉल्व करवाना है, ठीक है, जिससे कि उसकी मेंटेनेंस और क्वालिटी ऑफ लाइफ अच्छी हो सके, ठीक है। The information is usually given verbally, जहां आमतौर पे मौखिक रूप में मुंह से बता दिया जाता है, but may be supplemented with written material. कई बार रिटन मटेरियल, कई बार आप लोगों ने देखा होगा जब आप हॉस्पिटल वगैरह में जाते हो तो एक पर्चा दे दिया जाता है, उसमें टिक मार दिया जाता है ये करना, ये करना, ये करना, ये ले जाओ, है ना। पर्चे में सारी इन्फॉर्मेशन लिखी रहती है, पकड़ा दिया जाता है कि आपको इस बीमारी में ये सब चीज़ें करनी है। कई सारे हॉस्पिटल में ऐसा दिया जाता है, तो रिटर्न में हो सकता है मटेरियल के ऊपर। अब कह रहा है during counselling the pharmacist should assess the patient's understanding. Counselling के दौरान फार्मासिस्ट का काम है, क्योंकि वही तो बात कर रहा है पेशेंट से, कि वो एसेस करे आके पेशेंट की अंडरस्टैंडिंग की, वो जो बात कर रहा है क्या पेशेंट समझ गया उसकी बात को, ठीक है, अबाउट his और हर इलनेस एंड ट्रीटमेंट, यानी कि फार्मासिस्ट उसको समझा रहा है कि क्या बीमारी है, कैसे इलाज चलेगा, ठीक है, क्या ये बात को समझ रहा है patient, and provide individualised advice. Individualised advice का मतलब है हर एक पेशेंट के लिए अलग से एडवाइस होगी, ये नहीं कि यही एडवाइस इसको दे दी, यही इसको दे दी, यही इसको दे दी। क्लियर है? Okay. And information which will assist the patient, ठीक है, वो क्या कर रहा है, ओके, प्रोवाइड इंडिविजुअलाइज्ड एडवाइस, उसको एडवाइस देगा एंड, uh, इंफॉर्मेशन देगा जो असिस्ट करेगी पेशेंट को, पेशेंट को हेल्प करेगी, असिस्ट करने मतलब उसको हेल्प करेगी to take their medication in the most safe and effective manner, जिससे कि पेशेंट बहुत ही सेफ तरीके से और इफेक्टिव तरीके से अपनी दवाइयों को ले सके। अब सेफ तरीके का मतलब क्या है, है ना, पेशेंट सेफ तरीके का मतलब क्या है कि रिएक्शंस वगैरह ना हो उसको। इफेक्टिव तरीका क्या है, टाइम पर लेता रहेगा तो दवाइयाँ ज़्यादा इफेक्टिव रहेंगी। Okay, to provide accurate advice and information, अगर सही एडवाइस और इंफॉर्मेशन देनी है, the pharmacist should be familiar, pharmacist का फैमिलियर होना with the pathophysiology and therapeutics of the patient disease.
फार्मासिस्ट अगर पेशेंट को बीमारी है उसकी पैथोफिजियोलॉजी की बीमारी की वजह से शरीर में क्या चेंजेस आ गए और थेरेपेटिक्स क्या कारण है, कैसे बीमारी हुई है, उसके बारे में जानना फार्मासिस्ट का बहुत जरूरी है। जब वो उसके बारे में जानेगा तब वो पेशेंट को सही इंफॉर्मेशन दे पाएगा। तो देखो बहुत सारी चीजें हैं इसके अंदर, यहाँ इंट्रो में काफी चीजें समझाने की कोशिश की है। तो काउंसलिंग के अंदर बीमारी से लेकर के दवाइयों से लेकर के हर एक चीज पेशेंट के साथ सिंपली क्या है डिस्कस करी जाती है, उसे समझाया जाता है एक तरीके से। इसका उद्देश्य क्या है, ठीक है, तो पहला उद्देश्य क्या है, उसका ऑब्जेक्टिव क्या है, better patient understanding of their illness, patient अपनी बीमारी को अच्छे से समझ सके, and the role of medication in its treatment, और दवाइयों का क्या रोल है उसके इलाज में, क्योंकि अगर बीमारी को नहीं समझा उसने हल्की में ली बीमारी को, और बीमारी हो गंभीर तो भी दिक्कत है। Improve medication adherence, medication adherence पहले ही बता चुका हूं, मतलब दवाइयों से एडहेरेंस मतलब होता है चिपकना, दवाइयों से चिपकना मतलब दवाइयां सही टाइम पर लेना। सुबह बोली तो सुबह ही ले, ये नहीं कि सुबह की ले रहा है दोपहर में, दोपहर की ले रहा है शाम को, ऐसा ना करे। तो एडहेरेंस मतलब दवाइयों के टाइम से चिपकना, किस टाइम पे खानी है उसी टाइम पे ले। More effective drug treatment, drug का ट्रीटमेंट एकदम इफेक्टिवली हो सके। Reduce incidence of adverse effect, counselling का एक पर्पस और भी होता है कि ड्रग का रिएक्शंस ना हो, कितने कितने गैप पे तो कोई दवा खानी है, या कौन से खाना या किस टाइप का खाना नहीं खाना है, ठीक है। And unnecessary health care cost, counselling होगी तो पेशेंट को समझा दिया जाएगा कि ये सब चीजें नहीं करोगे और ये सब चीजें खाओगे पियोगे ऐसे रहोगे तो जल्दी ठीक हो जाओगे, तो हेल्थ केयर कॉस्ट कम हो जाएगी। Improve quality of life for the patient, patient की क्वालिटी लाइफ को इंप्रूव करना, ये भी एक उद्देश्य होता है। Better coping strategy to deal with medication related adverse effect, better coping, coping strategies मतलब सीधी सी बात है कि अगर एडवर्स इफेक्ट हो जाता है तो उससे किस तरीके से कोप किया जाएगा, ठीक किया जाएगा एक तरह से उसको, ठीक है ना, किस तरह से उसको डील किया जाएगा। Improve professional rapport, rapport, rapport होता है तालमेल, एक प्रोफेशनल तालमेल को बैठाना होता है between the patient and the pharmacist, ये भी एक इसका उद्देश्य होता है। या फिर हम यूं कह सकते हैं जो ऑब्जेक्टिव है यही रोल ऑफ फार्मासिस्ट भी है, ठीक है ना। ऑब्जेक्टिव को ही हम लोग क्या बोल सकते हैं, role of pharmacist in patient counselling, role of pharmacist in patient counselling. ये टॉपिक में अपने में नहीं है बट हाँ इसको हम इस चीज में ऐड कर सकते हैं और दे सकते हैं। अब क्या क्या बेनिफिट है, जो ऑब्जेक्टिव वही बेनिफिट है, देख लो काउंसलिंग के बेनिफिट क्या क्या है। इंप्रूव मेडिकेशन एडहेरेंस हो गया, डिक्रीज मेडिकेशन एरर, एरर नहीं होगा दवाइयों का, ठीक है। Reduce ADR, adverse drug, drug, adverse drug reaction reduce कर जाएगा, ठीक है। ट्रस्ट डेवलपमेंट, एक पेशेंट जो है फार्मासिस्ट के साथ उसका ट्रस्ट डेवलप होगा तो उसको वो अपनी बीमारियों के बारे में अच्छे से डिस्कस करेगा। Ability to manage stress, stress manage होगा अच्छे से, वो उसे डिस्कस करेगा तो कहीं ना कहीं पेशेंट हल्का होता है दिमाग के तौर पे। Better understanding of therapy, therapy को वो अच्छे से समझ पाएगा कि दवाइयों को कैसे लेना और वो हमें कैसे ठीक करेगी दवाई। Improve quality of patient life, तो वही जो चीजें ऊपर थी लगभग वही सारी बेनिफिट्स हैं यहाँ पर, ठीक है। क्लियर है बातें? आओ आगे आते हैं।
नेक्स्ट है when is patient counselling required. क्या हमेशा ही patient counselling चाहिए? सर्दी खांसी जुकाम में जरूरत नहीं पड़ती है ना, तो कब जरूरत पड़ेगी? जब बीमारियाँ थोड़ी गंभीर होती हैं, जब दवाइयाँ पाँच छह तरीके की खाई जाती हैं, बीमारी गंभीर है, पाँच छह तरह की दवाइयाँ खानी तो कब कौन सी लेनी है, कितने गैप पे लेनी है, तमाम चीजें हो जाती हैं, तो काउंसलिंग की जरूरत हमको पड़ जाती है। तो patient receiving more than one specific number of medication, एक से ज्यादा मेडिकेशन ले रहा है वो, that is patient on multiple drug therapy, पाँच छह तरीके की जब दवाइयां ले रहा है, ठीक है, usually more than five formulation at a time, एक बार में पाँच से ज्यादा फॉर्मूले की दवाइयां वो खा रहा है, तो यहाँ पर काउंसलिंग की जरूरत पड़ती है। या पेशेंट विद लिटरेसी प्रॉब्लम, अगर वो थोड़ा सा अनपढ़ है, लिटरेट नहीं है, तो जरूरत पड़ेगी काउंसलिंग की, तो कोई समझाना थोड़ा सा मुश्किल होता है लिटरेट पीपल को। पेशेंट विद विजुअल इंपेयरमेंट, जिसको दिखने में दिक्कत है पेशेंट को, उसको काउंसलिंग की जरूरत पड़ती है। पेडियाट्रिक पेशेंट, पेडियाट्रिक मतलब बच्चे अगर हैं तो उनको काउंसलिंग की जरूरत है, क्योंकि बच्चों का थोड़ा सा अलग ही रवैया रहता है, उनको बीमारी से कोई मतलब होता नहीं ज्यादा, ठीक है। तो counsel the parent in such case, तो अगर बच्चे हैं तो कोशिश करें वहां पे माँ बाप को काउंसल करें कि बच्चों को कैसे रखना है, क्या क्या खिलाना पिलाना है। बूढ़े पेशेंट को, अगर पेशेंट बूढ़ा है, जेरियाट्रिक है, तो काउंसलिंग की जरूरत पड़ेगी। पेशेंट अगर एंटी एस्थमेटिक है, दवाइयां खा रहा है तो काउंसलिंग की जरूरत पड़ेगी। एंटी डायबिटिक दवाइयां खा रहा है तो काउंसलिंग की जरूरत पड़ेगी। पेशेंट यूजिंग स्पेशल इंस्ट्रूमेंट्स, कोई इंस्ट्रूमेंट यूज कर रहा है, किसी को पेसमेकर लगा है, किसी को ईयर लगे हैं, मतलब बॉडी में कोई पार्ट में कोई मशीन पड़ी हुई है, तो उसको काउंसलिंग की जरूरत पड़ती है। Patient who are mentally ill, अगर कोई दिमागी तौर से, अ, बीमार है, okay. Patient who misused drug, जो दवाइयां इस्तेमाल कर रहा है वो मिस हो गई हैं, नहीं खा पाया उन्हें। पेशेंट विद स्किन प्रॉब्लम, जिन पेशेंट को स्किन की दिक्कत है। पेशेंट हुआ टेम-, आ, टर्मिनली इल, बहुत ही बुरी तरीके से बीमार है, टर्मिनली एकदम आखिरी स्टेज वगैरह आ गई है, ठीक है ना। और patient on anticoagulants and anti TB, TB की दवाइयां खा रहा है, एंटीकोगुलेंट खा रहा है, एंटी कैंसर खा रहा है, तो इन सब केसेस में क्या है, काउंसलिंग की जरूरत पड़ती है, क्योंकि ये सब दवाइयां किस प्रकार की हैं, इन सब दवाइयों में काउंसलिंग नहीं करेंगे तो एडवर्स ड्रग रिएक्शन या मेडिकेशन एरर, या हो सकता है पेशेंट टाइम पे दवाइयां ना खाए तो ये दवाइयां इफेक्ट नहीं करेंगी। जैसे कि टीबी का केस आपको पता होगा, टीबी का कोर्स है ना सात से आठ महीने चलता है, अगर एक दिन में दवा मिस हो गई तो वापस से पूरा सात आठ महीने तक कोर्स चलाना पड़ता है, ठीक है। Now steps during patient counselling, patient counselling के समय कौन-कौन से स्टेप्स फॉलो करने हैं, ठीक है, या हम यूँ कह सकते हैं कि स्टेजेस क्या-क्या हैं इसकी। तो बेसिकली फोर पार्ट में इसको डिवाइड किया गया है कि following steps are to be followed during patient counselling. चार पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला है preparation of the session, session की तैयारी करनी है, पेशेंट कौन है, क्या बीमारी है, किस तरह की बीमारी है। तो पहले तो जिसको काउंसलिंग करने जा रहा है तो फार्मासिस्ट थोड़ा सा अपने आप को तैयार कर लेता है कि अच्छा ये सब बीमारियां हैं, अगर उसको बीमारी की नॉलेज नहीं है तो उसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन वो इकट्ठी कर लेता है। ओपनिंग सेशन, यहाँ पर इंट्रो वगैरह होता है, पेशेंट के साथ जाएगा, इंट्रो करता है कि हाँ हेलो हाय कैसे हैं आप, क्या है वगैरह वगैरह बातें होती हैं। फिर counselling कंटेंट, क्या क्या उसके अंदर चीज़ें बताई जाएंगी या होनी चाहिए या इसको, है ना, और क्लोजिंग द सेशन, फाइनली फिर पूरा जब बात होने के बाद किस तरह से उसको क्लोज करना है। तो चार चीज़ें हैं जो ध्यान में रखनी है। तो प्रिपेयरिंग फॉर सेशन, क्या मतलब है इसका? The success of counselling depend on the knowledge and skill of the counsellor. Counselling की जो सक्सेस है, कितनी अच्छी counselling होगी, ये डिपेंड करेगा कि जो काउंसलर है, यहाँ पे काउंसलर कौन है, फार्मासिस्ट है, उसकी नॉलेज और उसकी क्षमता कितनी अच्छी है बीमारियों को लेकर के, समझने को लेकर के बीमारियों को। The pharmacist should know as much as possible about the patient. Pharmacist को पेशेंट के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानना है and his और हर ट्रीटमेंट डिटेल, कि वो पेशेंट है ना क्या है, क्या एज है, उसके बारे में, मतलब उसकी डिटेल तो फाइल तो होती है हॉस्पिटल वगैरह में या उसके पास फाइल होती है, तो उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा उसको जानना है और उसकी बीमारी के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानना है, जिससे कि जब वो उससे बात करेगा, counselling करेगा, तो एक अच्छा इंप्रेशन जाएगा और उसको सारी नॉलेज होगी। तो जब उसको सारी नॉलेज होगी तो पेशेंट उसके ऊपर ट्रस्ट कर पाएगा। If the patient is receiving a medication which is unfamiliar to the pharmacist, अगर पेशेंट कोई ऐसी दवाइयां खा रहा है जो कि फार्मासिस्ट उनसे अनफैमिलियर है, उसको बारे में नहीं जानता, then the a drug information reference should be consulted before counselling commences. ठीक है ना, तो उसको एक ड्रग रेफरेंस, वो दवाइयां किस किस चीजों की हैं, क्या क्या काम में आती हैं, उसको पहले समझेगा patient before counselling commence. Commence मतलब होता है शुरुआत, counselling को शुरू करने से पहले उस ड्रग्स के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन वो इकट्ठी कर लेगा। क्लियर है? तो ये तो उसने अपने आप को प्रिपेयर किया, अभी तो मिलने नहीं गया पेशेंट से, ठीक है, अपने आप को तैयार कर लिया उसने, अब वो पेशेंट से मिलेगा तो इंट्रोडक्शन होगा, that is called opening the session. अब सेशन ओपन होने जा रहा है, तो ओपन होने के लिए क्या रहेगा, the first phase of counselling is used for information gathering. Information इकट्ठी करेगा, बातचीत करेगा, पूरी उससे बात करके जानने की कोशिश करेगा क्या बीमारी है, कब से है, वगैरह वगैरह तमाम बातें। The pharmacist should introduce him और herself to the patient and greet them by name. Pharmacist खुद को इंट्रोड्यूस करेगा कि I am ABC जो भी मैं हूं करके, और ग्रीट करेगा पेशेंट को कि welcome sir या गुड मॉर्निंग सर, कुछ भी बोलेगा। ठीक है, it is the best to use title such as miss, Mrs या mister and then switch over the first name, है ना। जैसे कि बोलेगा, जैसे मैं ही हूँ, मेरे से कोई फार्मासिस्ट आके बोल रहा है कि हेलो मिस्टर कृष्णा आप कैसे हैं, तो मिस्टर बोल के फिर मेरा नाम लेगा तो वो ज़्यादा अच्छा है, एक इंप्रेसिव होता है, अच्छा लगता लगता है कि अरे मेरा नाम जानता है ये, एक फील आता है कि ये बंदा मेरे को जानता है। ठीक है ना। The pharmacist should identify the purpose of the session. Pharmacist should identify, pharmacist को पता होना चाहिए कि पर्पस क्या है इस सेशन का, वेरी क्लियरली कि किस चीज के ऊपर वो सेशन लेने जा रहा है। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के तौर पे hello mister Srinivas, I am Vinod your pharmacist, intro हो गया। I would like to tell you about your medication, मैं आपके मेडिकेशन के बारे में आपको बताऊंगा। Do you have a few minute, क्या आपके पास कुछ समय है टू स्पेंड विद मी, उससे परमिशन भी ले रहा है। तो ये एक तरह का क्या है, इंट्रोडक्शन हो गया ये, उसने अपने आप को इंट्रोड्यूस किया, उसका नाम लेकर उसे बताया और बोला कि मैं आपको आपके मेडिकेशन के बारे में बताऊंगा, कि आपके पास थोड़ा समय है, उसको जाहिर सी बात है पेशेंट को तो बोले हाँ ही बोलेगा वो, लेकिन तब भी ये मैनर्स होते हैं कि आप उससे परमिशन ले रहे हैं। Patient may be disturbed and distress, ऐसा भी हो सकता है ना पेशेंट कई बार परेशान होता है, बीमारी से परेशान है, अपने हालातों से परेशान है और खींच रहा है, कह रहा नहीं मैं मेरे को नहीं करना है, तो ये सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए, तो इसीलिए उससे पहले परमिशन भी ले लो। Patient may be disturbed and distress due to their illness, अपनी बीमारी से ही परेशान हो सकता है, डिस्टर्ब हो सकता है। अ फ्यू काइंड वर्ड, कुछ अच्छे शब्द टू डिमॉन्स्ट्रेट एम्पैथी, एम्पैथी मतलब कि हाँ मैं आपकी बीमारी से आपको समझ रहा हूं कि आप परेशान हैं, इस तरह का अगर आप शो करेंगे and understand in will assist the counselling process, ठीक है। Demonstrate empathy and understand in will, उसके अंदर जब आप एम्पैथी और अंडरस्टैंडिंग दिखाएंगे ये counselling में क्या, क्या करेगा, असिस्ट करेगा। तो अब ये सब बातें बेटा देखो, जब आप जब पढ़ा रहा हूं मैं इसको तो ये बात आप लोगों को समझ में आ रही होगी, ये सब बातें तो हम जानते हैं, बस समझना है कि इसके अंदर ये सब चीजें होती हैं, ठीक है ना, कुछ खास नहीं है, एक जनरल बात है इसमें और कुछ खास नहीं है। आगे आते हैं। अब during counselling pharmacist should avoid, जिस समय counselling हो रही है उस समय फार्मासिस्ट को अवॉइड करना है। क्या क्या अवॉइड करना है, क्या चीज नहीं करनी है फार्मासिस्ट को। आस्किंग क्वेश्चन इन डायरेक्ट और एम्ब्रेसिंग वे, उसको डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछना है, अरे ये बीमारी कैसे होगी, क्या हो गया, ऐसे नहीं करना है ना, या इस तरीके से नहीं पूछना है कि सामने वाले को लगे यार कि शर्मिंदा हो रहा हो रहा है अपनी बीमारी की वजह से, ऐसा नहीं करना है। शो एक्सेस क्यूरियोसिटी, फार्मासिस्ट को यह भी नहीं करना कि वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट दिखा रहा है उसकी बीमारी में, ऐसा भी शो नहीं करना है। Discuss the patient personal problem, उसकी पर्सनल प्रॉब्लम को डिस्कस नहीं करना, बीमारी से लेके ही बातचीत होनी चाहिए। पास मोरल जजमेंट, ऐसा नहीं है कि उसकी बातें सुन के एक मोरल जजमेंट दे दिया, अरे ये तो ऐसा होता ही है, ये लोग तो ऐसे ही होता है, कुछ इस टाइप से बोल दिया करके पेशेंट को लेकर के, ये सब नहीं करना है। Interrupt when patient is speaking, जब पेशेंट बात कर रहा है, अपनी बात रख रहा है, तो उसको डिस्टर्ब ना करें, जब वो रुक जाए ना तब अपनी बात रखनी है, बीच में नहीं टोकना पेशेंट को। मेक प्रीमेच्योर इंटरप्शन और आर्ग्यू विद द पेशेंट, और क्या नहीं करना है, प्रीमेच्योर इंटरप्रिटेशन, बातचीत पूरी हुई नहीं और बीच में ही उसने पहले ही अपना निष्कर्ष निकाल लिया, ये नहीं करना है। या किसी बात पे पेशेंट से बहस मत करने लग जाओ, हो सकता है पेशेंट थोड़ा सा अलग टाइप का हो, उससे बहस नहीं करनी है, उससे केवल इन्फॉर्मेशन निकलवानी है जिससे कि जो दवाइयां हों उसके लिए अच्छे से अच्छी तरीके से यूज में लाई जा सके और वो दवाइयों को अच्छे से यूज कर सके, टाइम पे यूज कर सके, ठीक है। तो ये हो गया अपना ओपनिंग सेशन, ये सब बातें हो गई, क्या क्या अवॉइड करना वो सब हो गया। counselling कंटेंट, अब आप करेंगे counselling. तो जब counselling करेंगे, जब counselling चलेगी तब उसके अंदर क्या-क्या बातें आपको करनी है, उसके अंदर क्या-क्या होना चाहिए। The counselling content is the heart of the counselling session. Counselling session का ये हार्ट है, दिल है, मेन चीज है। ड्यूरिंग दिस स्टेज, इस स्टेज में pharmacist explain the patient about his और हर मेडिकेशन। यहां पर फार्मासिस्ट उसको उसकी दवाइयों के बारे में समझा रहा है, एंड द ट्रीटमेंट रेजिमेंट, और ट्रीटमेंट का किस तरह से रहेगा, कितने महीने चलेगा, कब तक चलेगा, वगैरह वगैरह। टॉपिक कॉमनली कवर्ड इंक्लूड, अब इसके अंदर क्या-क्या टॉपिक रहते हैं। Name and strength of the medication, medication का नाम और उसकी कितनी स्ट्रेंथ रहेगी, 500 एम जी, 250 एम जी, ये सब बातें यहाँ रहने वाली हैं। The reason why it has been prescribed और हाउ इट वर्क, रीजन बताना कि ये क्यों प्रिस्क्राइब की गई है या फिर ये कैसे काम करती है, ये आप बता सकते हैं। How to take the medication, दवाइयां कैसे लेनी है ये बताना है। एस्पेक्ट ड्यूरेशन ऑफ ट्रीटमेंट, कब तक, कितने लंबे समय तक दवाइयों का ट्रीटमेंट चलने वाला है। Aspect benefit of the treatment, कब तक बेनिफिट मिलेगा या कितना बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। पॉसिबल एडवर्स इफेक्ट, क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं। हो सकता है कई बार दवाई खाने से वो बोल दे गैस बनने की, सर में दर्द हो सकता है, ठीक है। पॉसिबल मेडिकेशन और डाइटरी इंटरेक्शन, क्या क्या मेडिकेशन पॉसिबल है या क्या क्या डाइटरी डाइट में आपको लेना है, क्या क्या नहीं लेना है, वो सब बातें बताएगा। Minimum duration required to show the therapeutic benefit, कितना समय कम से कम लगेगा असर दिखाने में दवाई को। What to do if dose is miss, अगर कोई डोज मिस हो जाए तब क्या करना है। Special monitoring requirement, for example blood test, और अगर मॉनिटरिंग की रिक्वायरमेंट है, मान लो इलाज लंबा चलने वाला है तो कि-, कितने कितने दिनों के बाद आपको टेस्ट करवाने हैं वो भी यहाँ पर वो बताएगा। तो ये सारा counselling के अंदर आपका बातचीत रहेगी, वो उसे बात करेगा और उसे समझाएगा, ठीक है। अब information which is given should be tolerated to the individual patient, जो इन्फॉर्मेशन दी जा रही है ना वो ऐसी होनी चाहिए कि पेशेंट टॉलरेट कर ले, ये नहीं कि आप अपनी लगाए पड़े हैं और पेशेंट सुन नहीं रहा है। फॉर आगे देखो बता रहा है, in some situation it is important not to jump to conclusion. कुछ सिचुएशन ऐसी होती है कि आपको एकदम से कंक्लूजन पे जंप नहीं करना है कि बातचीत करी और फटाक से कंक्लूजन दे दिया आपने, ऐसा नहीं करना है। About why a particular medication has been prescribed, ठीक है ना, कि कई बार होता है ना दवाई दी गई है और वो बता रहा है कि आपको इस वजह से दवाई दी गई है, एकदम से कंक्लूजन पे नहीं आना है। क्यों, उसका रीजन क्या है। For example tricyclic anti depressant, देखो नाम एंटी डिप्रेसेंट यानी कि डिप्रेशन में दी जानी चाहिए, but are often used for condition other than depression. ये एक ऐसी मेडिसिन है जो डिप्रेशन के अलावा भी इस्तेमाल में आती है, जैसे कि न्यूरोपैथिक पेन। अब तुम दवाई देख के उससे बोल दोगे क्या तुम डिप्रेशन में हो, इस तरह से बात करने लगोगे अगर तो, तो फिर मामला गड़बड़ हो जाएगा, ट्रस्ट खत्म हो जाएगा। तो एकदम से कंक्लूजन नहीं करना है, थोड़ी सी बातचीत करनी है, ठीक है। देन आस्किंग क्वेश्चन, तो बेटर ये है कि आप पहले उससे क्वेश्चन करें, such as what has the doctor told you about the medication, doctor ने आपको दवाई के बारे में क्या बताया है। तो जाहिर सी बात है यहाँ पेशेंट बोलेगा कि डॉक्टर ने कहा है कि दवाई खाऊंगा तो मेरे यहाँ पे दर्द हो रहा है वो बंद हो जाएगा, तो समझेगा कि अच्छा ये डिप्रेशन के लिए नहीं, इसके पेन के लिए इस्तेमाल के लिए दी गई है, ठीक है ना, क्योंकि एक ही दवाइयों के कई सारे काम होते हैं। Okay, can help Avoid misunderstanding in this type of situation. अगर इस टाइप की सिचुएशन है और इस तरह से आप पेश आते हैं तो मिसअंडरस्टैंडिंग से बच सकते हैं। तो बेटा बात समझ में आ गई होगी, यहाँ पे सब जनरल चीजें हैं, एक बार दिमाग में सेट कर लो, फिर बस मन से बना के लिख करके आ सकते हो, ठीक है। फाइनली जब ये सब बातें कर लोगे फिर सेशन क्लोज करोगे, ठीक है। Before closing the session it is essential to check the patient understanding. Session को क्लोज करने से पहले आपको ये समझना होगा कि पेशेंट आपकी बात को समझ गया, जो जो आपने बात बताई है, ठीक है। This can be assess by feedback question. ये आप चेक कर सकते हैं उससे कुछ क्वेश्चन करके फीडबैक के तौर पर, जैसे कि can you remember what is the medication is for, क्या तुम्हें याद है दवाइयां किस चीज के लिए दी गई हैं आपको? वो बताएगा हाँ मुझे याद है, ठीक है। For how long you should take this medication, क्या मैंने आपको बताया था कितने दिनों तक दवाइयां खानी है, क्या आपको याद है? वो बोलेगा हाँ आपने सर बताया था मेरे को कितने दिनों तक दवाइयां खानी है। तो इस तरह से जब आप क्रॉस क्वेश्चन करेंगे तो ये चीज समझ में आ जाएगी हाँ पेशेंट को सारी बातें अच्छे से समझ में आ गई हैं। During the discussion some of the patient's information need may have been cleared. कह रहा है during discussion some of the patient's information, जो पेशेंट्स की इंफॉर्मेशन की नीड है मे हैव बीन क्लियर्ड, हो सकता है वो पूरी हो गई हो, वो जो इंफॉर्मेशन चाहता था पेशेंट वो पूरी क्लियर हो गई उसको, ठीक है। But, but the patient may have new questions, but patient के कुछ नए सवाल हो सकते हैं या डाउट हो सकते हैं। तो इसीलिए बिफोर फाइनल क्लोजर, इसीलिए फाइनल काउंसलिंग को बंद करने से पहले इफ टाइम परमिट, अगर टाइम अलाउ करता है आपको, तो समराइज द मेन पॉइंट। तो कोशिश करें कि जो मेन मेन पॉइंट्स है वो एक बार वापस से उसको बताएं इन ए लॉजिकल ऑर्डर, एक क्रम से। If appropriate the pharmacist can supply their telephone number, अगर आपको ठीक लगता है तो अपना टेलीफोन नंबर दे सकते हैं to encourage the patient to make contact if they need advice और इंफॉर्मेशन, जिससे कि पेशेंट इंकरेज होगा कि अगर मुझे कोई प्रॉब्लम होगी तो मैं कॉल कर लूंगा, ठीक है। तो ये सारी बातें एक तरह से देखा जाए हम सबको पता है, ठीक है, कि हाँ यार ये तो होता ही है, ये तो ऐसा तो करना ही पड़ेगा तभी तो पेशेंट के लिए अच्छा रहेगा। यही तरीका बेटा, यही तरीके होते हैं पेशेंट की काउंसलिंग के, ठीक है। जो डेवलप कंट्रीज हैं वहां पे जब फार्मासिस्ट होते हैं उनके इसी टाइप से काम होते हैं। क्लियर है बातें? आगे आते हैं, क्लोज हो गया ये सेशन हमारा। अब हम जब काउंसलिंग कर रहे हैं तो कुछ बैरियर हैं, कुछ रुकावटें हैं। क्या चीजें हैं जो रुकावट पैदा करते हैं, काउंसलिंग को प्रॉपर होने नहीं देते हैं। तो अगर हम बात करें barrierstoeffectivecounselling, तो इसके अंदर दो हेडिंग हमारे पास, टाइप्स ऑफ बैरियर, कौन-कौन से बैरियर पाए जाते हैं या होते हैं और किस तरह से हम इन बैरियर से ओवरकम कर सकते हैं, इनको हटा सकते हैं। तो टाइप्स ऑफ बैरियर की अगर हम बात करते हैं तो effective patient counselling in community pharmacy is difficult task. Community pharmacy में काफी मुश्किल है, है ना, मेडिकल स्टोर खोला हुआ है, वहां पे आकर काउंसलिंग करनी थोड़ा सा मुश्किल काम होता है due to the following barriers. क्या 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 रुकावटें हैं? पहला बैरियर हो सकता है फार्मासिस्ट की तरफ से, दूसरा पेशेंट की तरफ से, तीसरा सिस्टम। हमारा सिस्टम ही ऐसा है, फार्मासिस्ट को हम कुछ समझते ही नहीं है, है ना, एक मेडिकल स्टोर वाले को केवल दवा देने वाला समझते हैं, सिस्टम ही कुछ ऐसा बनाया गया है। तो समझते हैं पहला कि फार्मासिस्ट रिलेटेड बैरियर, कि फार्मासिस्ट की तरफ से क्या-क्या बैरियर हो सकते हैं कि वो काउंसलिंग नहीं दे पा रहा।
Many pharmacist lack the confidence to counsel the patient due to the lack of knowledge and counselling skill. बहुत से फार्मासिस्ट को नॉलेज नहीं होती है, वो केवल क्या है बस दवाइयाँ पर्चा आया लिखा दे दिया। अब वो पेशेंट को नॉलेज ही नहीं है, जब नॉलेज नहीं है तो कॉन्फिडेंस नहीं होगा, कॉन्फिडेंस नहीं होगा तो वो counselling कहाँ से कर पाएगा, ठीक है। अ हैवी पेशेंट लोड, कई बार फ-, जो फार्मेसी होती है बहुत ज़्यादा हैवी लोड होता है, मतलब लगातार पेशेंट आते हैं, आठ आठ दस दस पेशेंट आ रहे हैं, दवाइयाँ देनी है, तो heavy patient load for prescription filling is also an important barrier in many practice situation. तो जब इतना ज़्यादा पेशेंट आ रहा है कि उसको प्रिस्क्रिप्शन दवाइयाँ देनी है करके, तो हर एक को अगर वो counselling करने लगा तो फिर सबको दवाइयाँ नहीं दे पाएगा, ठीक है। कुछ उसके अलावा और फैक्टर्स होते हैं, लैक ऑफ नॉलेज हो गया अबाउट द पेशेंट, पेशेंट के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं उसे, lack of knowledge about patient disease condition, patient की जो डिजीज कंडीशन उसके बारे में उसे कोई नॉलेज नहीं है, लैक ऑफ कॉन्फिडेंस और स्किल, कैसे counselling करे या कॉन्फिडेंस की कमी है कि कैसे बात करे, बात करनी नहीं आती उसे। Attitude and belief of pharmacist, pharmacist का एटीट्यूड हो सकता है या बिलीफ हो सकता है कि अरे नहीं मैं नहीं करूंगा, कुछ भी चीज हो सकती है उसकी तरफ से। Business motives of pharmacist, pharmacist का बिजनेस मोटिव कि अरे मैं अपना टाइम क्यों खराब करूं, मेरे को तो कमाने से मतलब है। जजमेंटल एटीट्यूड, ठीक है, जजमेंट कर रहा है कि अरे बीमार हो खा लो दवाई सही हो जाओगे, इसमें पूछने वाली क्या बात है, एक जजमेंटल एटीट्यूड हो गया। एज डिफरेंस हो सकता है, हो सकता है फार्मासिस्ट यंग हो, कोई बूढ़ा हो, या फार्मासिस्ट बहुत बूढ़ा है और कोई यंग आ गया है, ठीक है। Inappropriate non verbal communication, communication जो नॉन वर्बल है वो सही से नहीं है, नॉन, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन हम लोग पढ़ चुके हैं। Filtering of information, information filter कर देते हैं, पेशेंट ने जितनी बातें बताई उसमें दो चार सुनी, बाकी सब हटा दी, ठीक है। Lack of proper training and time, time नहीं है और ट्रेनिंग नहीं है उनकी प्रॉपर, तो एक दिक्कत आती है। लैंग्वेज डिफरेंस हो सकती है, एक दूसरी लैंग्वेज का है, एक दूसरी लैंग्वेज का है, ठीक है। लैक ऑफ प्लानिंग, कोई प्लानिंग नहीं है। लैक ऑफ लिसनिंग, सही से सुन नहीं रहा, भीड़ इतनी ज्यादा सुन नहीं रहा सही से। Lack of cooperation from patient, patient की तरफ से उसे कॉपरेट नहीं हो रहा है। तो तमाम चीजें हैं। अच्छा, रिलीजियस डिफरेंस, ये भी एक था बीच में मिस हो गया। हो सकता है अलग अलग रिलीजन के हों तो लगता है कि पता नहीं मेरे रिलीजन में तो ऐसा होता है, इनके रिलीजन में ऐसा, पता नहीं बुरा मान जाए करके, तो होता है करके इस तरीके से। तो ये पेशेंट फार्मासिस्ट की तरफ से होने वाले कुछ बैरियर हैं जिसकी वजह से प्रॉपर पेशेंट की counselling जो हमने पढ़ी अभी ऊपर वो नहीं हो पाती है। क्लियर है बातें? नेक्स्ट आते हैं पेशेंट रिलेटेड बैरियर, पेशेंट्स की तरफ से होने वाले barrier. In India many patients are unaware that pharmacist may provide counselling. हमको पता ही नहीं है बहुत से पेशेंट को, बहुत से पे-, पेशेंट के हम लोग ये समझते ही हैं कि वहां फार्मासिस्ट बैठा है केवल दुकान के ऊपर, वो पर्चा दिखा दो दवाई दे देगा, उसको नॉलेज ही नहीं है कि उसके पास नॉलेज होगी, पता ही नहीं है पेशेंट को, ठीक है ना। तो पेशेंट को ही नहीं पता है कि मैं उससे कुछ बातें कर सकता हूं, पूछ सकता हूं, ठीक है। And generally ask their prescriber about the medication, और जनरली क्या होता है डॉक्टर से अपनी बा-, दवाइयों के बारे में बात करता है। Gender and language difference में also inhibit patient from asking the pharmacist. Gender या लैंग्वेज होती है पेशेंट की, मान लो एक फीमेल है, मेल से बात नहीं कर पा रही है, या लैंग्वेज ऐसी है दोनों की अलग अलग है तो वो बात नहीं कर, कर पा रहा है about medication and use of use information. तो सीधी सी बात है, जेंडर, मेल फीमेल का डिफरेंस हो सकता है, लैंग्वेज का डिफरेंस हो सकता है, जिसकी वजह से वो फार्मासिस्ट से बात नहीं कर पा रहा है। कुछ और फैक्टर की बात करें, लैक ऑफ ट्रस्ट, उसको लगता है कि मैं इससे बात करूंगा तो मेरी बात फैला देगा ये, ठीक है। Lack of knowledge of non verbal communication, उसके पास भी नॉलेज नहीं है कि मैं बात कैसे शुरुआत करूं, कहाँ शुरुआत करूं। लैक ऑफ मोटिवेशन, वो मोटिवेट नहीं है कि नहीं यार मैं बात नहीं कर रहा उससे, छोड़ो जाने दो। कल्चरल या रिलीजियस बिलीफ हो सकता है कि भाई अपनी बात मैं किसी और को क्यों बताऊं, ठीक है। पुअर लिसनिंग, सही से नहीं सुनना। लैक ऑफ टाइम, टाइम नहीं है पेशेंट के पास, भागना जल्दी जल्दी। Distance and lack of transportation facilities, ठीक है, फार्मेसी बहुत दूर है, ठीक है, और ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटीज नहीं है। इंफॉर्मेशन ओवरलोड, इंफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा हो गई है उसके पास, पेशेंट के पास, तो वो अब नहीं जाना चाह रहा उसके पास। फिजिकल और मेंटल स्टेटस उसका कैसा है, दिमागी तौर से कुछ सोच रहा है या बीमार टाइप का है, क्या है नहीं पता। इमोशंस हो सकते हैं उसके जो उसे रोक रहे हो, सही से बात ना कर पाए या पूछना ना चाहता हो, ठीक है। रॉन्ग और अनक्लैरिफाइड एजम्पशन, उसने कुछ मान के बैठा कि नहीं इसको क्या ही पता होगा, मैं डॉक्टर से पूछ लूंगा, किसी और से पूछ लूंगा। जेंडर डिफरेंस, मेल फीमेल वाला आ गया। फिल्टरिंग ऑफ नेगेटिव इन्फॉर्मेशन, जो नेगेटिव इन्फॉर्मेशन है वो फिल्टर कर लेगा, ठीक है ना, गलत गलत इन्फॉर्मेशन फिल्टर कर लिया और वो नहीं जा रहा उसके पास फिर पूछने के लिए। लैंग्वेज डिफरेंस हो सकता है, लैक ऑफ ऑनेस्टी, ऑनेस्टी का डिफरेंस नहीं है उसके पास। मिसअंडरस्टैंडिंग या मिस इन्फॉर्मेशन हो सकता है पेशेंट के पास, जिसकी वजह से कुछ फार्मासिस्ट, फार्मासिस्ट को लेकर के नहीं जा रहा उसके पास। लैक ऑफ लिटरेसी, अनपढ़ है। फाइनेंशियल बैरियर हो सकता है, पैसे नहीं उसके पास। Lack of social support, failure to disclose, अपनी बातों को खुल के नहीं रख पाता सामने। डिप्रेशन में हो सकता है, अल्कोहल और ड्रग यूज करता होगा तो नहीं जाएगा। पुअर कम्युनिकेशन होता है, हियरिंग और विजन प्रॉब्लम हो सकती है। ये तमाम चीजें होती हैं जो किसी ना किसी तरीके से एक पेशेंट को फार्मासिस्ट से प्रॉपर बात करने नहीं देती हैं, ठीक है। तो इसमें आठ दस जो भी हैं आप जो क्लियर कट है जिसको दो चार लाइन लिख सकते हो उसको आप नोट करके लिखेंगे। सिस्टम रिलेटेड बैरियर, ये बात समझो। सिस्टम मतलब जो हमारा सिस्टम है, है ना, हमारा जो कंट्री सिस्टम है एक फार्मासिस्ट और पेशेंट को लेकर के, ठीक है। सिस्टम से क्या मतलब है, in India counselling is not a mandatory legal, counselling को लीगली नहीं रखा गया है, बस आओ दवाई दे दो छुट्टी, काउंसलिंग लीगल है ही नहीं, ठीक है। Legal requirement and officially pharmacist are not entitled to charge, officially आप काउंसलिंग के लिए पैसे नहीं ले सकते, विदेशों में ऐसा नहीं है, वो लेते हैं, ठीक है ना। फॉर डिस्पेंसिंग और for the information provide to the patient. तो पेशेंट फार्मासिस्ट भी कह रहा है कि हमें क्या करना है, जब हमें उस चीज़ का कोई मतलब ही नहीं है, ना पैसे मिलना है, ना कुछ और होना है, ना लीगल ना जरूरी है, ना कोई ऐसा कानून है, तो हमें भी कुछ नहीं करना। बात समझ में आ रही है? तो ये सब चीजें सिस्टम हमारा थोड़ा सा गड़बड़ है। कुछ other factor, lack of privacy in community pharmacy. Community pharmacy privacy नहीं होती, चार लोग खड़े रहते हैं हमेशा। लैक ऑफ टाइम, टाइम की कमी रहती है। Pharmacist not having access to the patient full medication history, pharmacist जो है पेशेंट की पूरी मेडिकेशन हिस्ट्री की कभी भी जांच नहीं करता, पर्चा आता है दे देता है दवाइयों को। Poor communication between pharmacist and physician, pharmacist अगर मान लो कुछ प्रॉब्लम भी है तो फार्मासिस्ट फिजिशियन से बात नहीं कर सकता, डॉक्टर करता ही नहीं बात, भड़का देता तो कौन, ठीक है ना, होता है ऐसा। एक मेडिकल स्टोर वाले को कौन डॉक्टर जान रहा है। हाँ, एक अलग बात है, हो सकता है जान पहचान हो, बट जनरली ऐसा होता नहीं है। Lack of pharmacist in pharmacy, तो हो सकता है फार्मेसी में भीड़ बहुत ज़्यादा है और फार्मासिस्ट की कमी है, तो वो मिल ही नहीं पा रहे हैं हर एक पेशेंट से, तो तब ये सिस्टम रिलेटेड बैरियर आ जाएंगे, ठीक है ना। बैरियर का मतलब सिंपल हो गया कि ऐसे क्या-क्या कारण हैं कि counselling नहीं हो पाती है। तो तीन तरफ से कारण समझ में आते हैं, फार्मासिस्ट की तरफ से हो सकता है, पेशेंट की तरफ से हो सकता है, या हमारा सिस्टम ही कुछ ऐसा है जो counselling होने नहीं देता है। क्लियर है बातें? Now strategies to overcome barrier, क्या क्या रणनीति हम लोग अपना सकते हैं इन बैरियर्स को दूर करने के लिए, तो तमाम है इसके अंदर। तो लीगलाइजेशन ऑफ patient counselling, सबसे पहले तो लीगलाइज करें, कानून, कानूनी तौर पर जरूरी कर दें। जब लोगों को पता होगा कि ये कानूनी तौर पर जरूरी है तो पेशेंट, अ, फार्मासिस्ट के पास जाकर ना पूरी counselling करेगा, और नहीं ऐसा होता है तो वो शिकायत कर सकता है कि ये मेरे को counselling नहीं कर रहे हैं, कानून हो जाएगा फिर तो शिकायत हो जाएगी, तो दिक्कत हो जाएगी। Introduction of counselling fees, counselling fees, अगर आप counselling कर रहे हैं तो आप उसका चार्ज कर सकते हैं कि हाँ ठीक है मैं counselling करूंगा, आप मुझे पचास रुपये दीजिए, तो ये फीस आप लागू कर सकते हैं। And continuous professional development programme, लगातार ऐसे प्रोग्राम, प्रोफेशनल प्रोग्राम होते रहें जिसमें, आ, फार्मासिस्ट पार्टिसिपेट करेंगे और अपनी नॉलेज को अपडेट करते रहेंगे, ठीक है। Are the important strategies to improve the counselling activity in pharmacies. Simple है, ये हमको बात समझ में आती है। लीगलाइज कर दिया जाए, फीस लगा दी जाए और लगातार कुछ ऐसे प्रोग्राम होते रहें कि जो कम्युनिटी फार्मासिस्ट के फार्मे-, अ, community pharmacy के फार्मासिस्ट हैं वो उनका भी नॉलेज अपडेट होता रहे, ठीक है। Pharmacist can start updating their knowledge and counselling skill. Pharmacist की तरफ से क्या कर सकते हैं वो लोग, अपनी नॉलेज को अपडेट कर सकते हैं, ठीक है, अपनी counselling स्किल को बढ़ा सकते हैं, ट्रेनिंग ले सकते हैं। Confidence can be developed by initially focusing on one disease और ग्रुप ऑफ ड्रग्स। स्टार्टिंग में क्या करेगा फार्मासिस्ट की किसी एक या एक प्रकार की बीमारी के बारे में पूरी नॉलेज लेगा और कुछ ग्रुप ऑफ ड्रग्स जैसे कि एंटीबायोटिक, साधारण एंटीबायोटिक ले ली, उसकी पूरी इंफॉर्मेशन ले ली। अब कोई पेशेंट आएगा और उस, उसी बीमारी का पेशेंट है तो वो उसको counselling करेगा और एंटीबायोटिक के बारे में बताएगा। जब एक उसके नॉलेज, उसकी नॉलेज इकट्ठी करके जब वो counselling एक बार कर देगा तो कॉन्फिडेंस आ जाएगा, फिर वो आगे अपना करता रहेगा और स्टार्ट हो जाएगा, आ, counselling, आ, counselling देना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। A good approach is to ask patient, ठीक है, एक अच्छा अप्रोच ये है, सही तरीका ये है कि आप पेशेंट से पूछें, have you use this medication before, क्या आपने दवाइयां पहले कभी ली हैं। When they collect their prescription, जब वो प्रेस्क्रिप्शन लेते हैं तो उससे पहले ये जरूर पूछें। तो ये शुरुआत हो जाएगी यहाँ से एक बोलचाल की शुरुआत हो जाएगी, तो पेशेंट बताएगा, फिर वो कुछ और बात करेगा, वो और बात क्वेश्चन आंसर देगा, वो और सवाल करेगा, और क्वेश्चन आंसर देगा पेशेंट। इस तरह से एक पूरी counselling हो सकती है। Encouraging patient to ask question, patient को इनकरेज करें फार्मासिस्ट कि भाई सवाल पूछो, हम बताएंगे, हम बैठे, हम फार्मासिस्ट हैं। About their medication will also improve counselling opportunity. तो कहीं ना कहीं देखा जाए थोड़ा सा लीगल, लीगलाइजेशन और ज़्यादा से ज़्यादा फार्मासिस्ट को काम इसके ऊपर करना पड़ेगा, तभी ये counselling प्रोसेस प्रॉपर से हो पाएंगी, ठीक है, अदरवाइज ये बैरियर खत्म नहीं हो पाएगा। <coughs> कुछ अदर फैक्टर क्या है, यूज मल्टीमीडिया मटेरियल्स, पैम्पलेट वगैरह हैं, स्क्रीन के ऊपर होर्डिंग लगा देते हैं, तो उससे हम लोग क्या कर सकते हैं, जो पेशेंट आएगा वो उसको पढ़ सकता है, तो इस तरीके से नॉलेज अपनी ले सकता है। पिक्टोग्राम, वही पिक्चर्स वगैरह हो गया, ओरल और रिटर्न इन्फॉर्मेशन की हेल्प ले सकता है। कॉम्प्लियंस एड, कॉम्प्लियंस एड क्या होते हैं, जैसे कि मान लो आ, आ, ये शीशियाँ हो सकती है, या पुड़िया बनाए या शीशियाँ बनाए, अलग अलग दवाइयों को डोज को बांट दे, ठीक है। उससे क्या है कि सब ऑफिस समझाए उसे कि हाँ देखो ये ऐसे ऐसे है करके, कि ये दवाई सुबह लेनी है शाम को लेनी है, तो कॉम्प्लेंस है, टाइम घड़ी हो सकती है जिसमें टाइम सेट करके बताएगा कि आप इसकी हेल्प से टाइम सेट कर लें और इस, इस टाइम पे दवाइयाँ लेनी है, तो ये सब तमाम चीज़ें हैं। फॉलो अप शेड्यूल, शेड्यूल को फॉलो अप करना कि आप वापस आपको कब आना है हमारे पास, ठीक है। ऑडियो विजुअल टेप्स हो सकते हैं जो सुनाए जा सकते हैं, ठीक है। टेलरिंग प्रिस्क्रिप्शन इंस्ट्रक्शन, जो प्रिस्क्रिप्शन आए हैं इंस्ट्रक्शन में उसको टेलर, टेलरिंग का मतलब थोड़ा सा मॉडिफाई कर सकता है अपने हिसाब से। कल्चरल सेंसिटिविटी को ध्यान रखे, ठीक है। देन चेकिंग फॉर अंडरस्टैंडिंग, क्या पेशेंट बात को समझ गया है, इस, इस बात को चेक करेगा। सीकिंग पार्टिसिपेशन, देखेगा कि क्या पेशेंट पार्टिसिपेट ले रहा है काउंसलिंग में, नहीं ले रहा है। इफेक्टिव क्वेश्चंस, वो सही से क्वेश्चन होने चाहिए जो पेशेंट को भी लगे कि हाँ मैं इसका आंसर दूं तो सही है। Summarising what has been said, summarise करे कि उसने क्या कहा है, बॉडी लैंग्वेज सही होनी चाहिए, मोटिवेट द रिसीवर, और रिसीवर को मोटिवेट करे। ओवरऑल देखा जाए तो ये सारे जो अदर फैक्टर आते हैं ये फार्मासिस्ट को ही करने हैं, तो कहीं ना कहीं हम लोगों के ऊपर बड़ी जिम्मेदारी है, ठीक है ना। तो ये हो गया हमारे पास क्या, स्ट्रेटजीज टू ओवरकम बैरियर। और देखा जाए तो ये लेक्चर आपको समझ में आ रहा होगा कि कुछ नहीं था, बस समझ लिया, अब इसको दोबारा पढ़ने की शायद जरूरत ना पड़े, मन से बना के लिख सकते हो इसको, है ना। अरे बोलो हाँ, सुना मैंने बोला, ठीक है। तो ऐसे ही चैप्टर वो था, और अभी भी लगता है किसी को कुछ पॉइंट छूट गए हैं, समझ में नहीं आए तो एक बार रिपीट कर लें, उतने में कवर अप हो जाएगा ये। क्लियर है? तो ये लेक्चर भी हमारा खत्म हो जाता है। तो बेटा करना क्या है, इसका नोट्स का लिंक तो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, मेरा फोन नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है तो रिवीजन पक्का करें, ठीक है। लाइव क्लास से जुड़ना चाहते हैं तो हमारा ऐप है जहां पर आप लाइव क्लास से जुड़ के ये सारी फैसिलिटीज ले सकते हैं। और सबसे जरूरी, जरूरी बात जो है, रिवीजन करना है और पढ़ाई करनी है। Okay, all the best.